बिसम्लाइब रह्माइब आज मैं आपके लिए बहुत ही खूब साथी रिबन हेरबर टुटोरियल लेकर आई हूँ यहां मैंने फॉर स्ट्रेंड्स ले लिए हैं रिबन के टूथ की लेंद्स 10 इंचिज है और टूथ की लेंद्स 11 इंचिज है यह 10 इंचिज वली लेंद्स की दो स्ट्रेंड्स को इस रिखे से हम एजिस को सेंटर में फॉल्ट कर देंगे और यहां पर एक रेनिंग स्टिच लगा देंगे सेम प्रोसेस हम दुसरे के साथ करेंगे, इसको भी हम फोल्ड करके सेंटर में रेनिंग स्टेश लगा देंगे, अब इस स्ट्रेच करके हम इसके एक बोब ना लेंगे, इसके बाद हम बाकी दो स्ट्रेंट्स को फोल्ड करेंगे उसको हम किछी स्ट्रीके से फोल्ड करेंगे पहले हम सेंटर को मार्क कर लेंगे फिर वी शेप में किनारों को फोल्ड करके इस तरीके से दोनों किनारों को हम फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से हम दोनों स्ट्रिप्स को पॉल्ट करके सेंटर में से एक रेनिंग स्टिच लगादेंगे यहां भी हम धागे को स्ट्रेच करके इसको एक हेर बो के फो में ले आएंगे इन दोनों का हम वापस में अटैच कर देंगे इस तरीके से इसको हम सिक्यूर कर लेंगे अब मैंने ये एक नेट की लेस्ट ले ली है इसको मैं दो इक्वल हाफ्स में कर लूँगी यहां इसका मैंने फॉल्ट कॉर्णर जो है वो कट कर दिया है और किनारे फॉल्ट कर लिए है इस तरीके से हम बो की पॉम में इसको जो इस डाल लेंगे सुई दागे की हाग से और दोनों का अटैच कर देंगे आपस में आप कोई भी नेट का पीस यूज़ कर सकते हैं कोई भी लैस यूज़ कर सकते हैं अब इसके उपर हम अपनी बो को अटैच करेंगे यह मैं फैबरिक ग्लू यूज़ कर रही हूं इसको पेस्ट कर दूँगी यह जो मैंने लैस के किनारा एक डी अटैच किया था उसको मैं फैबरिक ग्लू की हल्प से इसके से बो के सेंटर में ड्रैप कर दूँगी इसके पीछे आप चाहें इस बो के पीछे आप चाहें तो टिप भी अटैच कर सकते हैं रबर बैंड भी लगा सकते हैं और इस तरीके से हमारी बोजो है वो अलमस्ट ड़न हो गई है यहां हम एक पिन लेकर इसके पीछे ग्लूगन की हर्ट से पेस्ट कर देंगे आप देख सकते हैं बहुत ही खुब सथ हमारी हेरबोर रेडी हो गई है आप बच्चियों के फ्रॉक्स के साथ मैचिंग यह बहुत ही इसके क्या है नेकिसे बंड़ में नीत हमना जेख सकते हैं आभी अवेलेबन में गारती हैً लेने